Hi friends, my name is Afsar Khan and you're watching my channel. I have qualified NET and I am a teacher of English literature. और ये मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ UP PGT इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स के लिए एक क्रैश कोर्स। इसमें सभी पीजीटी के सिलेबस के जितने भी राइटर्स हैं उन पर एक वीडियो होगी। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन बिना आपका टाइम वेस्ट किए वैल्यूएबल नॉलेज होगी इसमें। इसको मैंने इमेज के थ्रू इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश की है। I hope आपको याद रखने में ये आसान रहेगी। ये वीडियो डिवाइड है थ्री पार्ट में। फर्स्ट पार्ट में राइटर की biography और उसके वर्क के बारे में कुछ फैक्ट्स होंगे और फिर राइटर ने क्या-क्या वर्क लिखे उन सब की बात करेंगे। फिर लास्ट में राइटर के इम्पोर्टेंट वर्क्स को डिस्कस करेंगे, उसको समराइज या एनालाइज करेंगे। ये सारी जानकारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग मैंने ली है, जो आपको कोई भी इंग्लिश लिटरेचर के एग्जाम में हेल्प करेगी। सो, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है
PB Shelley means Percy Bysshe Shelley. PB Shelley romantic age के सेकंड जनरेशन के पोएट थे। उनका बर्थ 1792 में हुआ था और महज 29 इयर्स की उम्र में 1822 में उनकी डेथ हो गई। PB Shelley अपने लाइफ टाइम में एज ए पोएट फेमस नहीं थे, लेकिन डेथ के बाद में वो काफ़ी फेमस हुए। उनकी जो लिरिसिज्म और टेक्निकल जो स्किल थी, उस चीज़ ने उन्हें दूसरे जो महान पोएट थे उनके बीच में लाकर खड़ा कर दिया। जब शैले पोएट्री लिख रहे थे तो उनके साथ में कुछ और राइटर्स भी थे जो कि ऐसे ही फेमस हैं जैसे कि PB Shelley, जैसे कि Lord Byron, John Keats, Leigh Hunt और उनकी पत्नी मैरी वॉल्स्टनक्राफ्ट शैले, जिन्होंने एक नॉवेल लिखा है जिसका नाम है फ्रैंकस्टाइन। रोमांटिक एज के दूसरे राइटर्स की तरह उनकी पोएट्री भी नेचर से काफ़ी इंस्पायर थी। नेचर के अलावा PB Shelley की पोएट्री के दूसरे सब्जेक्ट भी थे जैसे कि इंडिविजुअलिज्म, इमोशनल ट्रूथ और पॉलिटिकल सब्जेक्ट्स जैसे कि टायरनी एंड फ्रीडम। उनके अपने यूनिक स्टाइल ने कई और पोएट्स को इंस्पायर किया ऐसी ही पोएट्री लिखने के लिए। PB Shelley की सबसे ज़्यादा पढ़ी गई और सबसे ज़्यादा फेमस कुछ पोएम्स इस तरह से हैं जैसे कि Ozymandias, Ode to the West Wind, to a Skylark और एक most famous four act drama Prometheus Unbound और एक एसे जो शैली ने लिखा ए डिफेंस ऑफ पोएट्री। ये एसे पोएट्री के बारे में है कि पोएट कैसा होता है और पोएट्री कैसी होनी चाहिए। PB Shelley का ये वर्क लिटरेरी क्रिटिसिज्म का फाउंडेशन माना जाता है। ये थी कुछ बेसिक सी जानकारी PB Shelley के बारे में। अब बात करते हैं पॉइंट टू पॉइंट इनकी ज़िंदगी और इनके वर्क्स के की फैक्ट्स के बारे में। Fact number one, PB Shelley का बर्थ 4 अगस्त 1792 में वेस्ट ससेक्स England में हुआ था। Fact number two, PB Shelley अपने पिता सर टिमोथी शैली के सबसे बड़े बेटे थे। फैक्ट नंबर थ्री, इन 1802 वो एक स्कूल में गए जिसका नाम था Sion House Academy of Brentford Mid Middlesex, जहां पर पहले से ही उनके कज़न थॉमस मैडविन पढ़ा करते थे। वहाँ पर शैली को सभी बच्चे छेड़ते थे और वो वहाँ पर बिल्कुल खुश नहीं थे। इस परेशानी के चलते उन्हें कई और परेशानियों का सामना करना पड़ा, जैसे कि उन्हें रात में नाइट्स मेयर आते थे, यानी कि बुरे सपने आते थे, उन्हें हेलोसिनेशन होती थी और कहा जाता है कि उन्हें एक और बीमारी हो गई थी जो स्लीप वॉकिंग की, यानी कि जब वो नींद में होते थे तो नींद में चला करते थे। इन सब चीज़ों ने PB Shelley की लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और उनकी लाइफ को बहुत ही इफ़ेक्ट किया है। इस वजह से उनका जो इंटरेस्ट था वो साइंस में ज़्यादा बढ़ गया और यही इंटरेस्ट हमें उनकी राइटिंग्स में देखने को मिलता है, जिसमें कि साइंस और मिस्ट्रीज, रोमांस, सुपरनेचुरल एलिमेंट्स देखे जा सकते हैं। फैक्ट नंबर फोर, और इन्हीं परेशानी के चलते इनका जो बिहेवियर है, इनकी लाइफ है, बहुत चेंज हो गई थी। स्कूल में इनका बिहेवियर बिल्कुल अलग हो गया था, जिसकी वजह से इनका निक नेम पड़ गया था, यानी कि लोग बाग इन्हें छेड़ते थे मैड शैली कहकर। फैक्ट नंबर सिक्स, इन 1810 और 1811 में शैली ने एक पॉलिटिकल बुक को पब्लिश किया जिसका नाम था नेसेसिटी ऑफ एथीज्म। ये बुक पॉलिटिकल सब्जेक्ट पर बेस्ड थी और इसमें इसी तरह की पोएम्स थी। फैक्ट नंबर सेवन, शैली ने ये बुक नेसेसिटी ऑफ एथीज्म सभी बिशप्स और सभी हेड्स ऑफ द कॉलेज को भेज दी, यानी कि Oxford के सभी हेड्स को भेज दी। इसके बाद उन्हें बुलाया गया और वहाँ के उस टाइम पर जो डीन थे वो थे George Rowley. Fact number eight, Shelley की सबसे पहली जो वाइफ थी वो थी Harriet Beechbrook. Fact number nine, Oxford university ने इन्हें इसी पोएट्री कलेक्शन की वजह से इस university से निकाल दिया था। फैक्ट नंबर टेन, इसके बाद में द एग्जामिनर नाम की मैगजीन में शैली आर्टिकल्स लिखने लगे। फैक्ट नंबर अलेवन, एक पोएम है जो PB Shelley ने तब लिखी थी जब उन्होंने पीटरलू मैस्केर के बारे में सुना था। ये इंसिडेंट मैनचेस्टर England में हुआ था, जहाँ पर कुछ लोग इकट्ठा हुए थे और वो इकट्ठा इसलिए हुए थे क्योंकि वो पार्लियामेंट में कुछ रिफॉर्म कराना चाहते थे। तब वहाँ पर वहाँ की गवर्नमेंट ने चार्ज कर दिया और बहुत सारे लोगों को मार दिया। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, इन 1822 PB Shelley ने ले हंट और लॉर्ड बायरन के साथ में मिलकर एक जर्नल को पब्लिश किया जिसका नाम था the Liberal. Fact number thirteen, Shelley की मौत के बाद में लॉर्ड बायरन ने शैली की कब्र से उसका स्कल निकालने की कोशिश की थी। फैक्ट नंबर फोर्टीन, उस टाइम में एक पॉलिटिकल फिगर थे काफ़ी फेमस जिसका नाम था विलियम गॉडविन। उनकी बेटी से PB Shelley ने शादी की थी और ये शादी दूसरी थी और इनकी वाइफ का नाम था Mary Wollstonecraft Shelley. Fact number fifteen, civil disobedience नाम का एक काफ़ी फेमस मूवमेंट था जो कि हेनरी थोरियो ने चलाया था। वो काफ़ी इन्फ्लुएंस थे PB Shelley से। फैक्ट नंबर सिक्सटीन, PB Shelley का जो पहला पब्लिकेशन वर्क था वो था एक नॉवेल जिसका नाम था जस्ट रोज। ये एक रोमांटिक नॉवेल था जो 1810 में पब्लिश कराया इन्होंने। फैक्ट नंबर 17, मैथ्यू आर्नल्ड ने इनके बारे में कहा है कि शैली जो है वो इनअफेक्टेड एंजल है। फैक्ट नंबर 18, शैली का एक प्ले है जिसका नाम है द सेंसी, वो इन्होंने अपने दोस्त ले हंट को डेडिकेट किया है। फैक्ट नंबर 19, और इनका एक दूसरा वर्क है जिसका नाम है द रिवोल्ट ऑफ इस्लाम। ये वर्क इन्होंने अपनी वाइफ मैरी शैली को डेडिकेट किया है। फैक्ट नंबर 20, रोमांटिक एज के जो सेकंड जनरेशन के फेमस पोएट थे वो तीन राइटर थे, बायरन, कीट्स और शैली, जो आपस में फ्रेंड थे और सबसे पहले बायरन ने शैली को कीट्स से मिलाया था। ये तीनों राइटर्स अपने आप में काफ़ी महान राइटर्स हैं। फैक्ट नंबर 21, एक राइटर हैं जिनका नाम है हडसन, इन्होंने शैली के बारे में कहा है कि he is dreamers of dreams. Fact number 22, Shelley की ग्रेव पर शेक्सपियर के टेम्पेस्ट की कुछ लाइनें लिखी हुई हैं एज ए एपिटैफ। वो इस तरह से हैं, nothing of him that doth fade but doth suffer a sea change into something rich and strange. Fact number 23, उनकी वाइफ मैरी शैली ने, जैसे हमने पहले बात की थी, एक नॉवेल लिखा था, गोथिक नॉवेल लिखा था जिसका नाम था फ्रैंकेस्टाइन। उसका प्रीफेस PB Shelley ने लिखा था। फैक्ट नंबर 21, ए सी स्विनबर्न एक अच्छे खासे राइटर रहे हैं अपने टाइम के। उन्होंने शैली के बारे में लिखा है a perfect singing god. Fact number 25, Shelley ने कुल 18 सोनेट्स लिखी हैं। फैक्ट नंबर 26, एक बार PB Shelley ने अपने वर्क्स को पब्लिश करने का एक नया तरीका ढूंढा। उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक बलून लिया, उसके अंदर अपनी बुक को रखा और उसे हवा में उड़ा दिया और इस तरह ये वर्क काफ़ी दूर दूर तक पहुंच गया। फैक्ट नंबर 27, शैली की सबसे लास्ट पोएम जो है वो अनफिनिश्ड पोएम है जिसका नाम है the triumph of life. Fact number 28, कहा जाता है कि उनकी जो वाइफ थी मैरी शैली, उनके फ्यूनरल पर नहीं आई थी। फैक्ट नंबर 29, PB Shelley को उनके बचपने में दूसरे बच्चों ने उनके स्कूल में काफ़ी परेशान किया और इस चीज़ का असर उनकी ज़िंदगी में काफ़ी गहरा पड़ा और इसी की वजह से वो हर तरीके की टायरनी के ख़िलाफ़ थे। मीन्स वो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ थे, अगर गवर्नमेंट ऑपरेसिव है, वो रिलीजन के भी खिलाफ थे। जो रिलीजन लोगों पर रूल करता है और उनसे उनकी आज़ादी को छीन लेता है, वो उन सब चीज़ों के खिलाफ थे। फैक्ट नंबर 30, एक बार PB Shelley के एक फ्रेंड हॉरेस स्मिथ के साथ में उनका कंपटीशन हुआ पोइट्री लिखने का, तो उन्होंने उस कंपटीशन में एक पोएम लिखी जिसका नाम था ओज़ेमेंडियस। ओज़ेमेंडियस की कुछ एक फेमस लाइन इस तरह से है, our sweetest songs are those that tell the saddest thought. Fact number 31, ode to the west wind एक होपफुल एंड ऑप्टिमिस्टिक नोट पर एंड होती है। फैक्ट नंबर 32, शैली की पोएम को फैब्रिक ऑफ विजन कहा गया। Fact number 33, in defence of poetry Shelley का जो एसे है उसमें उसने पोएट्स को the unknowledged legislator of the world कहा। फैक्ट नंबर 34, PB Shelley और कीट्स 1860 में फ्रेंड बने। फैक्ट नंबर 35, द सेंसी जिसमें 5 एक्ट्स हैं, ये कंप्लीट ट्रेजेडी है शैली की जो ब्लैंक वर्स में है। फैक्ट नंबर 36, दूसरा जो लिरिकल ड्रामा है PB Shelley का वो है हेलास। फैक्ट नंबर 37, टी एस इलियट ने PB Shelley के बारे में कहा है कि he is a poet of adolescence and the bulk of his poetry is immature. Fact number 38, Shelley की बेस्ट पोएट्री 1880 से 1822 के टाइम में लिखी गई। फैक्ट नंबर 39, PB Shelley ने नेचर को इंटेलेक्चुअलाइज किया है। फैक्ट नंबर 40, मैथ्यू आर्नल्ड ने शैली के बारे में कहा है कि an ineffectual angel beating in the void its luminous wings. Fact number 41, PB Shelley romantic age की सेकेंड जनरेशन के रोमांटिक पोएट से बिलोंग करता था। फैक्ट नंबर 42, PB Shelley का जो हिस्टोरिकल ट्रेजेडी है उसका नाम है Charles first. Fact number 43, Plato का एक वर्क है जिसका नाम है सिंपोजियम, उसको PB Shelley ने ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में। फैक्ट नंबर 44, लॉर्ड बायरन ने PB Shelley के बारे में कहा है the most gentle, the most amiable and the least worthy minded people I ever met. Fact number 45, PB Shelley को चाइल्ड ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन कहा गया है। फैक्ट नंबर 46, जो मोस्ट एडवर्स क्रिटिक है शैली का, मीन्स जिसने सबसे भला बुरा कहा है PB Shelley को, वो है T S Eliot. Fact number 47, Shelley ने पोएट्री को डिफाइन किया है कि पोएट्री एक्सप्रेशन होती है imagination की। Last fact of this list, fact number 48, Percy Bysshe Shelley die 8 July 1822। ये थे PB Shelley की ज़िंदगी के और उनके वर्क्स के बारे में कुछ की फैक्ट्स। नॉर्मली ये चीज़ें एक स्टूडेंट को पता होनी चाहिए अगर वो अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है नेट एग्ज़ाम के लिए या पीजीटी एग्ज़ाम के लिए। अब बात करते हैं PB Shelley के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स के बारे में। ये वर्क्स इसलिए इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि ये एग्ज़ाम में काफ़ी बार आते हैं। तो अभी हम बात करते हैं कि इन्होंने कौन-कौन से वर्क्स लिखे, उसके बारे में हम उन वर्क्स को एनालाइज करेंगे या ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। PB Shelley के कुछ वर्क्स ऐसे हैं जिनके लिए इन्हें जाना जाता है, वो इस तरह से हैं: Ozymandias, the Triumph of Life, Ode to the West Wind, Prometheus Unbound, To a Skylark, Adonais, Music, The Revolt of Islam, When Soft Voices Die, Alastor, The Cloud, Queen Mab, The Mask of Anarchy, The Cenci, a verse drama. Just Rosie ये एक रोमांस है जो 1810 में लिखी गई। द नेसेसिटी ऑफ एथीज्म जो 1811 में लिखी गई। द डेविल्स वॉक ये एक बैलेड है जो 1812 में लिखी गई। नेक्स्ट आते हैं Queen Mab, ये एक फिलोसफिकल पोएम है जो 1830 में लिखी गई। इसके बाद में Alastor और द स्पिरिट ऑफ सॉलिट्यूड ये लिखी गई 1815 में। इसके बाद में the daemon of the world of Mont Blanc 1816 में लिखी गई। इसके बाद में हाइम टू इंटेलेक्चुअल ब्यूटी जो 1817 में लिखी गई। इसके बाद में the revolution of the golden city a vision of nineteen century जो लिखी गई 1817 में। इसके बाद में द रिवोल्ट ऑफ इस्लाम जो लिखी गई 1817 में और ये 12 कैंटोस में डिवाइड थी। इसके बाद में ओज़मेंडियस ये 1818 में लिखी गई, ये एक सोनेट है जो एम्बिक पेंटामीटर में है। आई होप आपको सोनेट और पेंटामीटर के बारे में पता होगा। इसके बाद में इन्होंने प्रीफेस टू फ्रैंकस्टाइन लिखा जो कि द मॉडर्न प्रोमेथियस के नाम से भी जाना गया, जो लिखा 1818 में। नेक्स्ट एक मॉडर्न एक्लोक लिखा 1818 में जिसका नाम था रोजालिन एंड हेलन। इसके बाद में द सेंसी ये एक ट्रेजेडी है जो 5 एक्ट्स में लिखी गई। और इसके बाद में ode to the west wind. Next आती है द मास्क ऑफ अनार्की। इसके बाद में जूलियन एंड मटाल्डो जो 1819 में लिखी गई। नेक्स्ट एक इनका ड्रामा आता है जिसका नाम है द प्रोमेथियस अनबाउंड। ये एक लिरिकल ड्रामा है जो 4 एक्ट्स में है और ये लिखा गया 1820 में। इसके बाद में 1821 में जॉन कीट की डेथ पर इन्होंने एक एलिजी लिखी जिसका नाम था एडोनिस। नेक्स्ट एक इनका एसे है जिसका नाम है ए डिफेंस ऑफ पोएट्री। इसके बाद में आता है एक लिरिकल ड्रामा जो 1822 में लिखा गया, इसका नाम है एपिपिसाइडियन हेलास। अब शैली के उन वर्क्स के बारे में बात करते हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं शैली के कुछ एक करेक्टर्स के बारे में जो शैली ने यूज़ किया अपने बुक्स में, अपने पोएम्स में या अपने ड्रामाज में। इसमें सबसे पहला नाम आता है एडोनियस का। ये ग्रीक मैथोलॉजी में सिंबल है यूथ का और ब्यूटी का। इसको अनजस्टली मार दिया गया था एक जलस कोर्ट के द्वारा, जैसा कि कीट्स के साथ में हुआ था। माना जाता है या फिर PB Shelley मानता था कीट्स की जो डेथ हुई थी वो क्रिटिक्स की वजह से हुई थी कि क्रिटिक्स ने उनके वर्क्स को बहुत ही बुरी तरह क्रिटिसाइज़ किया था, इसकी वजह से जॉन कीट्स की डेथ हो गई। नेक्स्ट कैरेक्टर है ओज़मेंडियस। ओज़मेंडियस मिस्र का एक बहुत ही महान राजा हुआ। उसने अपने आप का एक स्टैचू बनवाया था और ये स्टैचू बहुत बड़ा स्टैचू था और उस स्टैचू पर उसने लिखवाया, my name is Ozymandias, kings of king, look on my works ye mighty and disappear. कि मेरा नाम ओज़मेंडियस है, मैं राजाओं का भी राजा हूँ और मैंने इतने सारे काम कराए हैं वो जो कि बहुत ही महान है और इन महान काम को देख करके जो भी बड़े से बड़ा राजा होगा वो दुखी हो जाएगा क्योंकि वो इस तरीके का काम नहीं करा सकता, मेरे जितना बड़ा स्टैचू वो नहीं बना सकता। लेकिन प्रेजेंट में आज के टाइम में वो पावर, वो स्टैचू और वो ग्लोरी सब ख़त्म हो गई। अब उसके दो पैर और उसका एक हेड बचा है और ये हेड जो है उसका सर जो है वो रेत में पड़ा हुआ है और चारों तरफ उसके रेत ही रेत है। नेक्स्ट आता है प्रोमेथियस, ये ग्रीक मैथोलॉजी से है। उसके बाद में जुपिटर, ये भी एक ग्रीक गॉड है जो कि क्रूअल है और बहुत ही टायरेंट है। इसके बाद में आता है डेमोगोर्गन। डेमोगोर्गन एक डार्कनेस का क्रीचर है जो जुपिटर का सेवक है और इसने दूसरे गॉड्स को हराने में जुपिटर की मदद की थी। डेमोगोर्गन का नाम आपने पहले भी कहीं और सुना होगा। एक सीरीज आई थी नेटफ्लिक्स पर जिसका नाम था द स्ट्रेंजर थिंग, उसमें डेमोगोर्गन था। हालांकि इस चीज़ का एग्जाम से कोई मतलब नहीं है, मैं ये सिर्फ बता रहा हूँ ताकि आपको याद रहे। अब PB Shelley के कुछ एक वर्क्स को ब्रीफ में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आता है द नेसेसिटी ऑफ एथीज्म। ये एक ऐसे है जो लिखा गया था एथीज्म के ऊपर, यानी कि नास्तिकता के ऊपर। इसको PB Shelley ने 1811 में पब्लिश कराया था जब वो University College Oxford में एक स्टूडेंट था, अपने दोस्त चार्ल्स और विलियम फिलिप्स के साथ में मिलकर के। इसी वर्क की वजह से उसको उसके कॉलेज यानी कि Oxford से निकाल दिया गया था, क्योंकि जो कॉलेज के हेड और बिशप थे वो मानते थे कि इसमें यानी कि इस बुक में जो है वो ब्लास्फेमी है, यानी कि ईश्वर की निंदा की गई थी। इस वजह से PB Shelley को कॉलेज से निकाल दिया गया, क्योंकि कॉलेज में अगर PB Shelley रहता तो दूसरे बच्चों को या दूसरे स्टूडेंट्स को भी करप्ट कर देता। तब ब्लास्फेमी करने वालों को काफ़ी अच्छी सज़ा मिलती थी, लेकिन सिर्फ PB Shelley को Oxford से ही निकाला था। इसके बाद में उसकी एक पोएम आती है जो कि फिलोसफिकल है, उसका नाम है Queen Mab. ये 1830 में पब्लिश हुई थी और इसमें 9 कैंटोस हैं। कैंटोस पार्ट्स होते हैं पोएम में, जैसे एक नॉवल में पार्ट होते हैं वैसे ही एक पोएम में कैंटोस होते हैं, जिससे कि एक पोएम डिवाइड होती है। ये पोएम एक इमेजिनरी टेल है जिसमें फेरी टेल वगैरह हैं, सुपरनेचुरल एलिमेंट हैं और ये एक आइडिया पर बेस है। वो आइडिया है यूटोपिया ऑन अर्थ। ये पोएम रीडर्स के सामने एक विज़न प्रेजेंट करती है फ्यूचर का, जो विज़न है यूटोपिया का। यूटोपिया कहते हैं एक ऐसी जगह जो कहीं नहीं है, ये लिटरली मीनिंग है। इसका सिंबॉलिक मीन्स है कि एक ऐसी जगह जहाँ पर सभी लोग खुश रहें, कहीं कोई करप्शन ना हो, कोई क्राइम ना हो, एक आइडियल कंट्री कह सकते हैं जहाँ पर सब कुछ ठीक हो। इसके बाद में जो वर्क है वो है एक गोथिक नोवेल जिसका नाम है जस्टरोजी। ये 1810 में पब्लिश हुआ। अब सवाल ये उठता है कि ये गोथिक क्या होता है। गोथिक इंग्लिश लिटरेचर में उस जॉनरा को कहते हैं जिसमें सुपरनेचुरल एलिमेंट्स होते हैं या फिर घोस्ट होते हैं, यानी कि किसी भी हॉरर कहानी को हम गोथिक स्टोरी कह सकते हैं, गोथिक नॉवल कह सकते हैं। इस नॉवल में जस्टोरिजी नाम का एक डेविल है जिसे ब्रेन डिजीज़ है। इसके बाद आती है एक सोनेट जिसका नाम है ओजेमेंडियस। ओजेमेंडियस के बारे में अभी हमने बात की थी।
कि ओजोमेंडियस एक मिस्र का एक राजा था और ये पोएम PB Shelley ने एक कंपटीशन में लिखी थी अपने फ्रेंड होरस स्मिथ के साथ में। इस पोएम में जो स्पीकर है वो एक ट्रैवलर से मिलता है। ये ट्रैवलर ओजोमेंडियस के स्टैचू को देख कर आया है और वो ट्रैवलर उस स्पीकर को उस ओजोमेंडियस के स्टेचू के बारे में बताता है। ओजोमेंडियस एक ग्रीक नेम है जिसका मीन्स है रैमसेस सेकंड। ये ट्रैवलर बताता है स्पीकर को कि इस स्टैचू पर काफ़ी एरोगेंट लाइनें लिखी थी। उसमें लिखा था कि मैं सबसे महान राजा हूँ और मैं किंग्स ऑफ किंग हूँ, मेरे जैसा किंग्स कोई नहीं है और जो मैंने किया है, जो मैंने चीज़ें बनाई हैं, वो दूसरा राजा कोई और नहीं बना सकता। लेकिन ओजोमेंडियस ने जो भी कुछ शक्तिशाली बनाया था वो आज प्रेजेंट में टूटा हुआ पड़ा है। उसके जो स्टैचू है वो काफ़ी बड़ा स्टैचू था, उसकी सिर्फ उसकी दो टांगें बची हैं और उसका एक हेड है जो रेत में पड़ा हुआ है और चारों तरफ रेत ही रेत है। सो राजा कितना भी पावरफुल हो लेकिन टाइम जो होता है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। नेक्स्ट PB Shelley का जो वर्क आता है वो है द रिवोल्ट ऑफ इस्लाम, जो 1880 में लिखा गया या पब्लिश हुआ। ये एक नैरेटिव पोएम है जिसमें 12 कैंटोस हैं और इसमें एक प्लॉट है जिसमें दो करेक्टर हैं। पहला करेक्टर का नाम है लेओन और किथना। ये दोनों करेक्टर एरोगोस नाम के एक फिक्शनल स्टेट के जो रूलर होता है उसके खिलाफ रेवोल्यूशन करते हैं। हालांकि इस पोएम का इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है और ना ही ये पोएम किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन के बारे में है। नेक्स्ट PB Shelley का वर्क आता है द मास्क ऑफ एनार्की। ये एक ब्रिटिश पॉलिटिकल पोएम है जो कि लिखी गई थी 1819 में और ये पोएम बेस है पीटरलू मास्कियर पर जो इसी ईयर में हुआ था। पीटरलू मास्कियर की बात हम पहले कर चुके हैं। PB Shelley का नेक्स्ट वर्क आता है ode to the west wind. ये एक ओड है और ये लिखी गई थी 1820 में। इस ओड में 5 पार्ट्स हैं और 5 पार्ट्स में 5 5 स्टैंजाज हैं और पहले जो 4 स्टैंजाज हैं वो टर्जा रीमा में लिखे गए हैं। टर्जा रीमा में 3 लाइंस का स्टैंजा होता है जिसमें पहली और लास्ट की लाइन राइमिंग स्कीम में होती है और लास्ट का जो स्टैंजा है हर पार्ट में जो फिफ्थ स्टैंजा है उसमें लास्ट में एक कपलेट है। कपलेट मीन्स 2 लाइन से होती हैं जो राइमिंग स्कीम में होती हैं। इस ओड में स्पीकर वसंत की वेस्ट विंड को डिस्क्राइब करता है। वो कहता है कि ये वेस्ट विंड पेड़ों के जो पत्ते टूटे हुए होते हैं उन्हें एक तरफ कर देती है। इस पोएम में वो सोचता है कि किस तरह से वेस्ट विंड और विंटर जो होती है वो नेचुरल पार्ट होती है डेथ साइकिल का। स्पीकर चाहता है कि काश वो भी वेस्ट विंड की तरह ट्रैवल कर सके, इधर से उधर जा सके। स्पीकर वेस्ट विंड से कहता है कि वो उसका मैसेज, पोएट का मैसेज पूरी दुनिया में फैला दे। PB Shelley का नेक्स्ट वर्क आता है ए डिफेंस ऑफ पोएट्री जो लिखी गई 1821 में। शैली का ये वर्क ओरिजिनली 1821 में लिखा गया था और ये लिखा गया था उनके एक फ्रेंड थॉमस लो पीकॉक के एक वर्क के रेस्पॉन्स पर। थॉमस लव पीकॉक के इस वर्क का नाम है the four ages of poetry और ये पब्लिश हुआ था, यानी कि ये जो डिफेंस ऑफ पोएट्री है वो पब्लिश हुई थी 1840 में। PB Shelley ने अपने इस वर्क में रीज़न एंड imagination को एक ख़ास प्लेस दिया है, उसके बारे में बात की है। इस वर्क में PB Shelley ने कहा है कि एक पोएट्री जो होती है एक पोएट की imagination की एक्सप्रेशन होती है। जैसा शैली लिखता है कि the poet are the unknowledge legislator of the world, means एक पोएट जो होता है वो संसार का निर्माता होता है। PB Shelley ने इंसान के समझने के तरीकों को दो पार्ट्स में डिवाइड किया। वो पार्ट्स हैं reason and imagination. Next work PB Shelley का आता है प्रोमेथियस अनबाउंड। ये एक फोर एक्ट ड्रामा है और ये पब्लिश हुआ था 1820 में। PB Shelley के सभी वर्क्स में ये मोस्ट एम्बिशियस वर्क माना जाता है। प्रोमेथियस एक ग्रीक गॉड है जिसने ह्यूमैनिटी के लिए सेक्रीफाइस किया, ह्यूमैनिटी के लिए उसने फायर की चोरी की और इस फायर को उसने ह्यूमैनिटी को दिया और इस फायर के साथ में उसने नॉलेज भी दी। लेकिन इस चीज़ की उसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, क्योंकि इसके लिए जो गॉड्स ऑफ गॉड है जिसका नाम है जुपिटर, उसने उसे अनंत काल तक सजा दी। उसने ये सब किया अपने प्यार के लिए। उसे प्यार हो गया था एशिया नाम की एक निम्फ से जो समुद्र की देवी थी। ये ग्रीक माइथोलॉजी है और इस चीज़ को दूसरे राइटर्स ने भी लिखा है। इस ड्रामा की एक और ख़ास बात है, वो ख़ास बात है ये कि ये एक क्लोजेट ड्रामा है। अब बात ये आती है कि ये क्लोजेट ड्रामा क्या होता है। क्लोजेट ड्रामा में राइटर जो ड्रामा लिखता है वो परफॉर्म करने के लिए नहीं लिखता, बल्कि रीड करने के लिए लिखता है उस ड्रामा को। PB Shelley का नेक्स्ट वर्क आता है एडोनियस। ये लिखा गया 1821 में, जब PB Shelley के एक खास दोस्त, उसके जैसे ही एक पोएट जॉन कीट्स की डेथ हो गई थी इसी ईयर्स में। उसके बाद में ये एडोनियस PB Shelley ने उसी के लिए लिखा था। जॉन कीट्स की जो डेथ हुई थी वो ट्यूबरक्लोसिस से हुई थी, लेकिन PB Shelley मानता था कि उसकी जो डेथ हुई है वो क्रिटिक्स की वजह से हुई है। एडोनियस एक ग्रीक माइथोलॉजी का एक गॉड है। इस ओड में 55 स्पेंसरियन स्टैंजाज हैं। अगर इस पोएम की लाइंस की बात की जाए तो इसमें 495 लाइंस हैं और ये PB Shelley का बेस्ट वर्क माना जाता है। शैली का नेक्स्ट वर्क आता है England इन 1819। ये पोएम 1890 में लिखी गई, जो रेस्पॉन्स था पीटरलू मास्कियर का। कुछ प्रोटेस्टर्स पर गवर्नमेंट के सैनिकों ने गोलियां चला दी थी और उन्हें मार दिया था, क्योंकि वो पार्लियामेंट में कुछ रिफॉर्म कराना चाहते थे। ये सोनेट डिस्क्राइब करती है king as a mad, blind, despised and dying, कि किंग जो होते हैं पागल होते हैं, अंधे होते हैं और मर रहे हैं। मतलब जो राजकुमारों की जाति है, प्रिंस की जो जाति है वो एक ऐसी रेस है, वो ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल बेकार हैं, डल हैं। सभी जो रूलर्स हैं वो वायलेंट हैं, यूजलेस हैं और वो लोगों को दुख देने के अलावा कुछ नहीं करते, ऑप्रेस करते हैं लोगों को। इस पोएम में उसने यही सारी बातें लिखी हैं। नेक्स्ट वर्क आता है PB Shelley का मोंट ब्लैंक और ये लिखा गया था 1860 में और ये तब लिखा गया था जब PB Shelley लॉर्ड बायरन के साथ में था। ये वर्क विलियम वर्ड्सवर्थ के lines written a few miles above Tintern Abbey नाम की एक पोएम से पूरी तरह इंस्पायर है। लेकिन PB Shelley की इस पोएम में हम देख सकते हैं कि नेचर और ज़्यादा बेहतर है और ज़्यादा टेरिफाइंग है। जैसे कि वर्ड्सवर्थ ने पोर्ट्रेट किया है नेचर को, वो बिल्कुल वैसा नहीं है, क्योंकि वर्ड्सवर्थ ने हमेशा नेचर की पॉजिटिव चीज़ों पर ही फोकस किया, लेकिन नेचर की दूसरी भी चीज़ें हैं जो बहुत ही टेरिफाइंग है और हॉरिबल है। इस पोएम में वो कहता है कि जो नेचर होता है वो बहुत ही लार्ज है, जैसे कि माउंटेन है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े हैं, पावरफुल हैं ह्यूमन माइंड के लिए, यानी कि इंसान नेचर को नहीं समझ सकता, क्योंकि ह्यूमन की जो अंडरस्टैंडिंग पावर होती है वो नेचर के मुकाबले बहुत छोटी होती है और नेचर अपने आप में बहुत बड़ा है समझने के लिए। शैले का नेक्स्ट वर्क है टू ए स्काईलार्क। ये एक पोएम है जो लिखी गई थी 1820 में। इस पोएम में शैली एक बर्ड्स के सॉन्ग की तारीफ करता है। इस पोएम में उसे बिलीव है कि बर्ड का ये जो सॉन्ग है उसकी पोएट्री से ज़्यादा स्वीट है, ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये जो बर्ड है वो नेचर का पार्ट है, नेचर के साथ में रहती है और वो जानती है कि खुश कैसे रहना है। उसे नहीं पता कि ग्रीफ और सैडनेस क्या होता है, इसलिए उसका जो सॉन्ग है वो उसकी पोएट्री से ज़्यादा स्वीट है। ये थे PB Shelley के कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स जिनके बारे में हमने ब्रीफ में डिस्कस किया।
सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अगर आपके कोई सजेशंस हो, कुछ कमी रह गई हो तो आप लिख सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप अपने फ्रेंड्स और ज़रूरतमंद को शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching me, have a nice day.